अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं ArzooKazmi और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिस जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। खैर हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम आपको जी बिल्कुल न्यूज़ देंगे ImranKhan साहब की। और आप सब जैसा कि जानते ही हैं कि ImranKhan साहब जो हैं, जो हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं और Pakistan तहरीक इंसाफ जो कि एक पॉलिटिकल पार्टी है उसको भी हेड करते हैं। ImranKhan साहब अपना एक लॉन्ग मार्च लेकर लाहौर से चल पड़े हैं और अभी तक की इत्तला के मुताबिक खान साहब कामोकी एक जगह है पंजाब में, वहां पहुंच गए हैं और वहां पे रुकेंगे और कल दोबारा वहां से निकलेंगे और फिर गुजरांवाला और इसी तरह से होते होते सुना ये है कि फोर्थ नवंबर तक जाकर इस्लामाबाद पहुंचने का इरादा है। और अगर उससे पहले गवर्नमेंट से कोई बातचीत हो जाती है, जिसके लिए बार बार जो है वो पीटीआई कह रही है कि जी आप लोग इलेक्शन अनाउंस कर दीजिए, इलेक्शन की डेट बता दीजिए, तो वो भी यानी कि फरवरी या मार्च की डेट वो चाह रहे हैं। अगर इस तरह की कोई डील हो जाती है गवर्नमेंट के साथ उनकी, तो फिर खान साहब अपना जो वो लॉन्ग मार्च है वो वापस ले लेंगे और लोगों को वापस घर भेज देंगे। अब देखते हैं कि बात आगे कैसे बढ़ती है। लेकिन इससे पहले हमने आपको बताया था, बल्कि आप लोगों ने देखा भी होगा यकीनन, कि ImranKhan साहब की पार्टी के फैसल वावडा साहब, जो कि अक्सर talk shows में इस तरह से फौजी बूट लेके पहुंच जाया करते हैं, आ, उनको उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये बताया था कि जी बड़ा कोई आ, खूनी किस्म का जो है या ख़तरनाक किस्म का जो है आ, वो ये लॉन्ग मार्च हो सकता है, इससे बहुत लोगों की जानें जा सकती हैं, बहुत नुकसान हो सकता है और इसी किस्म की बातें उन्होंने की थी, जो कि एक साफ इशारा कर रही थी कि किस तरह से कि जाहिर है कि फैसल वावडा साहब के बारे में ये भी बहुत मशहूर है कि वो एस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं। और उसके बाद उससे पहले यानी कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी डीजीआईएसआई और डीजीआईएसपीआर की तरफ से, उसके फौरन बाद ही फैसल वावडा साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हमें देखने को मिली और उसमें उन्होंने हर तरह से यही बात की कि अरशद शरीफ साहब जिनका मर्डर किया गया था कीनिया में, कि उसके उसके अंदर जो है वो एक तो एस्टेब्लिशमेंट का हाथ बिल्कुल भी नहीं है, दूसरा ImranKhan साहब के जो लॉन्ग मार्च है उसके हक में बात नहीं की फैसल वावडा साहब ने। उसका रिजल्ट ये निकला कि जी पहले तो उनको शो कॉज नोटिस दिया गया और कहा गया कि वो दो दिन में इसका जवाब जमा करवाएं, जो कि फैसल वावडा साहब ने कोई जवाब भी जो है वो अपनी पार्टी को नहीं दिया, यानी अपनी जो पॉलिटिकल पार्टी है उसको उन्होंने कोई जवाब देना जरूरी नहीं समझा। जब उन्होंने कोई जवाब देना जरूरी नहीं समझा और उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया तो फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि जी ImranKhan साहब ने उनकी पार्टी मेंबरशिप कैंसिल कर दी और फैसल वावडा साहब को उन्होंने पीटीआई में से निकाल दिया है। यानी कि फैसल वावडा साहब की जो पार्टी पीटीआई की जो मेंबरशिप उनके पास थी, जिसकी वजह से वो सेनेटर और मिनिस्टर और क्या कुछ बने बैठे थे, तो उसमें से उनको हटा दिया गया है और पार्टी मेंबरशिप उनकी कैंसिल कर दी गई है। अब देखते हैं खैर आगे उनकी बातचीत हो जाती है खान साहब से या नहीं हो जाती, मगर साथ साथ एक चीज और बड़ा देखने में आ रही है और वो ये कि जी आ, Indian media जो है आ, उस पर कई तरह के टॉक शोज चल रहे हैं, कई तरह की डिबेट्स चल रही हैं, जिसमें अक्सर जो एंकर्स हैं, जो अक्सर मीडिया है, वो ImranKhan की तारीफें कर रहा है और उसमें कई लोग शामिल हैं। और उनका बहरहाल उनका ये कहना है कि जी इतना नुकसान तो शायद भारत भी अगर कोशिश करता तो ना दे पाता, लेकिन ImranKhan साहब खुद ही जो है वो अपनी आर्मी को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं, अपनी कंट्री को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं। और इसी तरह की एक डिबेट में मैं भी गई थी जहाँ पे फयाजुल हसन चौहान साहब जो कि ImranKhan की पार्टी के बड़े एक प्रोमिनेंट किस्म के मेंबर हैं, वो मौजूद थे और उनकी बात को जो है उन्होंने अपनी बात को इस तरह से रखा जिससे कि यही एक इम्प्रेशन जा, जा रहा था कि अब ImranKhan जो है वो एक तरह से आर्मी को डैमेज कर रहे हैं। और इसमें जाहिर है कि अगर भारत में कोई आ, कोई अगर करना चाहे भी, यानी पैसे दे के भी, आपने भी कई वीडियोस देखी होंगी, यूट्यूब वीडियोस भी आपने देखी होंगी और भी कई लोगों की जो चल रही हैं, उनको यही, उनका यही कहना है कि जी Pakistan को इतना नुकसान तो शायद कोई बाहर से भी नहीं कर सकता था जितना नुकसान ImranKhan ने यहीं पे Pakistan में रहते हुए Pakistan को पहुंचा दिया है। अब ये बात कहाँ तक सही है, कहाँ तक गलत है, ये तो खैर हम आप पर छोड़ते हैं, लेकिन यहाँ पर हम एक वीडियो देखते हैं और फिर बात करते हैं।
तशद्दुद नहीं होगा, बल्कि बड़ा लोग एंजॉय करेंगे इसको। मैं ये भी आपको कह दूं, फैमिलीज आएंगी इसमें, हर यानी लोग हर किस्म की पार्टिसिपेशन शहरियों की होगी और लोग एंजॉय करेंगे।
हमें इलेक्शन की तारीख चाहिए।
तो तारीख तो पहले भी मांग रहे हैं लेकिन डिमांड पूरी नहीं हो रही।
अब जब कौम जाएगी इस्लामाबाद की तरफ, इनका बाप भी तारीख देगा।
मैडम ये बताइएगा कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के।
जी, तो ये थे ImranKhan साहब जो कह रहे थे कि जी लॉन्ग मार्च में फैमिलीज आएंगी और बड़ा एंजॉय लोग करेंगे और बड़ा मज़ा आएगा, लेकिन उनकी पार्टी की जो शीरी, शीरी मज़ारी साहिबा हैं, उनका कहना था कि जी हम जो है इलेक्शन की डेट लेने के लिए आ रहे हैं और वो उनका बाप भी देगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं ये ज़रूर बता दूं, ये पिक्चर आप देखिए बेनज़ीर भुट्टो की है और एक ज़माने में बेनज़ीर भुट्टो ने भी प्रोटेस्ट किया था और वो पूरी फैमिली के साथ, आप देख सकते हैं कि उनके बच्चे भी जो है बिलावल भुट्टो जरदारी और आसिफा और बख्तावर भी इसमें नजर आ रही हैं और वो छोटे-छोटे बच्चों के साथ बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो हैं वो बैठी थी प्रोटेस्ट के लिए और उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ या उस वक्त की गवर्नमेंट और इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ। और ImranKhan साहब से सिर्फ ये पूछना था कि खान साहब बाकी लोगों के तो आपने बाहर निकलवा लिए बच्चों को भी और फैमिलीज को भी, आपकी अपनी फैमिली कहाँ है और आपके अपने बच्चे जो हैं तीनों वो कहाँ हैं? उनको भी आप अगर लंदन से यहाँ बुलवा लेते तो बहुत ही अच्छा होता। साथ साथ जी डीजी आईएसपीआर और डीजी आईएसआई की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी एक हंगामा सा मचा हुआ है और कहा जा रहा है कि आखिर इस कॉन्फ्रेंस की क्या ज़रूरत थी और ये कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने सिर्फ ये साबित किया है कि ImranKhan एक तरह का प्रेशर बिल्ड करने में कामयाब हो गए हैं। और इस वक्त जो उनके करता धरता यानी जो ImranKhan के खालिक हैं, जो जिन्होंने ImranKhan को बनाया, ImranKhan की पार्टी को बनाया, क्योंकि ImranKhan खुद भी आखिर सभी जानते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का ही एक प्रोडक्ट है, मगर अब वो उनके गले पड़ गए हैं। और ऐसा अक्सर होता है कि जब हमारे लोग किसी को बनाते हैं, चाहे वो तालिबान हो, चाहे वो आ, ये हाफिज सईद हो या कोई और तरह के लोग हों, उनको बनाया तो जाता है दूसरों के लिए, लेकिन बाद में वो अपने ही गले पड़ जाते हैं। और ImranKhan उसकी चलती फिरती मिसाल है कि ImranKhan को भी बनाया गया था, खुद ही एस्टेब्लिशमेंट ने बनाया था, फौज ने ही इनको खड़ा किया था, इतने सालों से फौज ही उनको ट्रेनिंग दे रही थी गवर्नमेंट में लाने के लिए। और इस वक्त ये हो गया है कि वो ImranKhan जो है उनके गले में फंस गए हैं और निकलने का नाम नहीं ले रहे। उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये भी है कि आर्मी का एक सेक्शन यानी कि एस्टेब्लिशमेंट का एक सेक्शन ऐसा है जो ImranKhan का साथ दे रहा है, जो ImranKhan को दोबारा पावर में लाना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि ImranKhan दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बन जाएं और इस तरह से वो उन लोगों का साथ दे रहे हैं, वो ImranKhan का वो लोग साथ दे रहे हैं। यानी कि जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं उनकी भी अक्सर आपने देखा होगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वो करते रहते हैं। इसके अलावा भी एक सेक्शन जिसमें कि जनरल फैज़ हामिद का और आसिफ गफूर साहब तो याद ही होंगे सबको, वो जो ट्विटर पे लगे रहते थे, तो आजकल नजर नहीं आ रहे, मगर ये कि उस तरह के जो लोग आर्मी के हैं उनका एक बड़ा सेक्शन जो है वो अभी भी ImranKhan के साथ है। वरना कोई भी सोच सकता है कि जिस किस्म की जबान ImranKhan इस्तेमाल कर रहे हैं आ, वो जबान आज तक हमने नहीं देखी। हाँ, ये जरूर है कि जो लोग मुल्क से बाहर चले जाते हैं, चाहे वो आम से एनालिस्ट हों, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, चाहे कोई हो, या नवाज शरीफ साहब ने भी बाहर जाकर नाम ले लेकर जो है वो आर्मी चीफ और आर्मी के खिलाफ बातें की थी, लेकिन मुल्क में रहकर और Pakistan में रहकर इस तरह की जबान इस्तेमाल करना ImranKhan ने की जो की है वो काफी हैरतनाक है और काफी लोग उससे बहुत हैरान है कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो पाया। लेकिन उसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि जो एक सेक्शन आर्मी का ImranKhan का साथ दे रहा है, शायद खान साहब उनके सहारे इतने बहादुरी दिखा रहे हैं और इस किस्म की बातें कर रहे हैं। खैर, हम एक वीडियो देखते हैं और फिर हम आपसे बात करते हैं।
सारा निशाना ImranKhan के ऊपर। तो डी जी I S है, कान खोल के सुन लो मेरे। मैं मैं जो चीजें जानता हूं, मैं अपने मुल्क की खातिर, अपने इदारों की खातिर, मैं चुप हूं, मैं बोलता नहीं हूं, क्योंकि मैं अपने मुल्क को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। मैं।
जी, तो ये वीडियो आपने देखी और आपने देखा कि किस तरह से ImranKhan जो है आ, वो ललकार रहे थे, वो तड़ी लगा रहे थे डीजी आईएसआई को और इस तरह से बात करते हैं डेफिनेटली हमने पहले कभी किसी को नहीं देखा और ImranKhan शायद पहले और हो सकता है कि आखिरी हों जिनको हम इस तरह बात करते देख रहे हैं। लेकिन इससे पहले ज़रूर जैसे मैंने कहा कि नवाज शरीफ साहब ने भी बात की थी और भी कई लोग जो हैं वो लेकिन मुल्क से बाहर जाकर नाम लेते हैं और ImranKhan को ये बिल्कुल हर किसी को मालूम है कि आर्मी का एक सेक्शन जो है वो खान साहब को हर तरह से सपोर्ट कर रहा है और यही वजह है कि खान साहब इस तरह से बढ़ बढ़ कर बात करें। लेकिन क्या वाकई में ये लोग, चाहे वो पीपल्स पार्टी के लोग हों, चाहे पीटीआई के हों या पीएमएलएन यानी कि नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट हो या चाहे एस्टेब्लिशमेंट हो, क्या इनमें से इस वक्त कोई भी Pakistan के लिए सोच रहा है? क्या इनमें से कोई भी इस वक्त Pakistan के लिए फिक्र कर रहा है? वो लोग जो फ्लड की वजह से जिनके घर खराब हो गए, बह गए, जो लोग बेचारे इस वक्त सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है और उनके पास ना तो खाने पीने को है और ना ही गर्म कपड़े हैं, क्या उनके लिए कोई सोच रहा है? नहीं, ऐसा कोई भी नहीं सोच रहा। ना तो इस वक्त फौज ऐसा सोच रही है, ना ही इस वक्त अपोजिशन ऐसा सोच रही है और ना ही कोई भी जो इस वक्त गवर्नमेंट में जो पार्टीज मिली हुई हैं, ना ही वो ऐसा कुछ भी प्लान कर रही हैं, बल्कि ये सिर्फ एक दूसरे को नीचा दिखाने में लगे हुए हैं, एक दूसरे की टांग खींचने में लगे हुए हैं, एक दूसरे की इंसल्ट करने में लगे हुए हैं, जो कि बहुत ही अफसोसनाक है। साथ साथ ImranKhan साहब के जो सपोर्टर्स हैं वो भी कुछ अजीब अजीब किस्म की हरकतें कर रहे हैं। जैसे इन साहब को देखिए।
फैसल वावडा साहब, आप रात नशे में फरमा रहे थे ना कि खान साहब के लॉन्ग मार्च में खून ही खून होगा, लाशें लाशें होंगी। हम एज ए Pakistani आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क के लिए हम जी अपने सरों पे कफन बांध लिया है और कल इंशाल्लाह पूरे जोश और जज्बे के साथ अपने लीडर ImranKhan साहब की काल पर लब्बैक कहते हुए लाहौर सुबह ग्यारह बजे लिबर्टी चौक में खड़े होंगे।
जी, ये ImranKhan के खान साहब के सपोर्टर्स हैं इस तरह के। अब मुझे पूछना सिर्फ ये था कि कहा ये जा रहा है कि जी गवर्नमेंट ने जो है वो टीयर गैसेस का भी बंदोबस्त कर लिया, यानी कि शेलिंग भी होगी और साथ साथ जो कि हमेशा ही देखने में आया है कि तरह तरह के वो डंडे सोटे ये वो पुलिस वाले वो भी मारते हैं। ऐसी सूरत में ये साहब जो हैं इन्हें जब भागना पड़ेगा, जाहिर है भागना तो पड़ता ही है, जब इस किस्म की बात होती है, इस किस्म की सिचुएशन हो जाती है, कोई भी दौड़ लगा देता है, तब ये क्या करेंगे? क्योंकि जिस किस्म की नौटंकी ये कर रहे हैं कि ये सर से कफन लपेट कर आ गए हैं, भाई ऐसा क्या हो गया जब सर से कफन लपेट के पहुंच रहे हैं। और वैसे हमारी पब्लिक भी अजीब है, जिस वक्त नवाज़ शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी, बल्कि उससे भी पहले की अगर हम बात करें, जिस वक्त पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी और उसको हटाना था, तब भी हमारी जो पब्लिक थी उतनी ही जोश और खरोश में थी कि नवाज़ शरीफ को ले आओ और बेनज़ीर को हटा दो। उसके बाद फिर जी उसके बाद कहा गया कि जी ImranKhan को ले आओ, नवाज़ शरीफ को हटा दो। अब फिर कहा गया जी नवाज़ शरीफ को दोबारा ले आओ और ImranKhan को हटा दो। हर बार हमारी पब्लिक इसी तरीके से बाहर आती है, क्योंकि ज़ाहिर है कि हर बार उन्हें एक नई उम्मीद होती है कि जो नई गवर्नमेंट आएगी शायद वो उनके कोई प्रॉब्लम्स की तरफ देखे, शायद वो उनको कोई जो बेसिक नीड्स है जिसमें तालीम, सेहत और जॉब वगैरह का, खाने पीने का कुछ इंतज़ाम कर दे। ऐसा कुछ भी नहीं होता, ना तो कोई मेडिकल हेल्प उन्हें मिल पाती है, ना ही कोई जॉब मिल पाती है, ना ही उनको यूटिलिटी बिल्स देने के पैसे होते हैं, ना ही एजुकेशन की तरफ कुछ कर पाते हैं। तो यही वजह है कि हर बार जब भी गवर्नमेंट चेंज होने की बात होती है तो हमारी पब्लिक इतनी ही एक्साइटेड होती है। इसलिए हरगिज़ इसका ये मतलब ना लें कि अगली गवर्नमेंट से भी ये बड़े खुश हो जाएंगे और जो नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी उसके लिए ये बहुत ढोल वोल बजा रहे होंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। ये उसको भी कुछ टाइम के बाद ऐसे ही निकालेंगे। वैसे भी Pakistan में 75 इयर्स में एक भी गवर्नमेंट ऐसी नहीं है जिसने पाँच साल मुकम्मल किए हों। Pakistan की करेंसी जो है दोबारा से डाउन होना शुरू हो गई है और एक बार फिर डॉलर रेट जो है वो बढ़ना शुरू हो गया है, लेकिन जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं उनको इस बात की कोई परवाह नहीं है। और साथ साथ हमारे जो डीजी आईएसआई और डीजी आईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें उनका जो अंदाज था, उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी, वो साफ ये बता रही थी कि वो घबरा गए हैं। जबकि खान साहब तो हमेशा कहते हैं कि आपने घबराना नहीं है, मगर ये लोग घबरा गए हैं। अब उनकी घबराहट जो थी वो उनके लहजे से भी जाहिर थी, जो कैसा लग रहा था कि वो रो पड़ेंगे। ये और बात है कि कहा ये जा रहा है कि वो बात ही ऐसे करते हैं जैसे वो रो पड़ेंगे, लेकिन आ, आ, उनकी ये बातें जो थी और उनका जो अंदाज था आने का कि जी फर्स्ट टाइम वो आ रहे हैं और मीडिया को फेस कर रहे हैं और बात कर रहे हैं, मेरे ख्याल से, मैं मतलब गलत भी हो सकता है मेरा अंदाजा, लेकिन मेरे ख्याल से इनको इस सब चीजों की जरूरत नहीं थी। ये सब करके उन्होंने एक चीज और अपनी क्लियर कर दी कि हाँ जी हम तो बड़े परेशान हैं और हम घबरा गए हैं, और यही चीज ImranKhan को मेरा ख्याल है कि और आगे की तरफ लेकर जाएगी और लोग उनके साथ जुड़ते जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि लोग बहुत ज्यादा, जो कहा जा रहा था कि जी ImranKhan को बहुत ज्यादा लोगों ने छोड़ दिया है या बहुत ज्यादा लोग उनके साथ है, ऐसा कुछ नहीं। कुछ फिफ्टी फिफ्टी मामला चल रहा है कि क्राउड है भी और क्राउड नहीं भी वाली सिचुएशन है, कि ऐसा भी नहीं है कि कोई बहुत ज्यादा क्राउड है कि हम उसे देख के कहें कि जी सारे के सारा Pakistan आके आए बाहर, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि खाली। हाँ ये जरूर है कि जहां तक नजर जाए वहां तक काफी हद तक जो है वो लोग मौजूद हैं। और आगे भी उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये भी है कि ImranKhan ने पंजाब से अपना सफर शुरू किया है और पंजाब में ImranKhan की अपनी गवर्नमेंट है, यानी कि उन्हीं के एमएनएज और उन्हीं का चीफ मिनिस्टर और साथ में वो भाई लोग जो ImranKhan साहब के साथ थे, वही जिनके पिछवाड़े में याद है ना आप लोगों को, बिल्कुल बिल्कुल वो भी वहीं कहीं सेट हुए हैं। तो जाहिर है कि वो जो ImranKhan जिनको लाना चाह रहे थे, वो जो अफगानिस्तान में जाके कावा शावा पीकर आए थे, या तो होगा आप लोगों को, तो बिल्कुल जी वो जिनकी बीवी का निशाना बड़ा खराब है, हाँ जी फौजी की बीवियों के निशाना खराब है। खैर मैं ये बता रही थी, हम उनकी बात नहीं कर रही, हम एडिट कर देंगे। तो मैं आपको ये बता रही थी कि वो भी वहां मौजूद है, तो जाहिर है ImranKhan साहब को वहां से लोग मिलते जाएंगे, क्योंकि जिस जिसने जहां जहां से इलेक्शन जीता होगा उनके जो लोग हैं एम एन एज वगैरह, वो अपने लोगों को निकालेंगे बाहर। अब चाहे वो उनको बिरयानी की लालच दे के निकालें, चाहे सोटी दे के निकालें, मगर बहरहाल वो लोग बाहर आएंगे और ImranKhan के साथ होंगे। साथ साथ ImranKhan साहब के एक और पार्टी के मेंबर जो है अली अमीन गंडापुर, जी हाँ बिल्कुल, इनको भी आपने देखा होगा, ये एक बार शहद की बोतल के साथ पकड़े गए थे। ये और बात है कि उस पे ब्लैक लेबल लिखा हुआ था, लेकिन ये कहते थे जी इसमें शहद ले जा रहा था। इधर भी सर पकड़ के बैठे हुए कि पता नहीं ये क्या बोलने वाली है। तो जी मैं ये बताती हूँ, इनकी भी एक ऑडियो लीक आई है जिसमें इन्होंने अपने लोगों से कहा है कि वो असला लेके पहुंचे, यानी कि वहां पे इनका फुल प्रोग्राम लग रहा है किसी तरह की मारकाट का। इसके ऊपर भी गवर्नमेंट और एस्टेब्लिशमेंट को जरूर ध्यान देना चाहिए। आप लोग भी सुन लीजिए।
जमील घर थी जमील घर जमील
जी अली खान।
असद साहब क्या पोजीशन है?
सर पोजीशन तो ए वन है, आप आप सुनाएं।
बंदूक है, बंदूक कितनी है?
बहुत हैं।
लाइसेंस?
लाइसेंस भी बहुत है।
बंदे?
बंदे भी जितने चाहिए होंगे सर।
अच्छा, हम जो यहाँ पे कैंप लगा रहे हैं, यहाँ पे साथ करीब तरीन कॉलोनी है, मैं तो जहाँ पे कार में घुस जाए ये तो बिल्कुल बाहर जाए।
कौन सी?
उधर का साथ कौन सी करीब तरीन जगह कौन सी है वो जो आखिर में कौन सी कॉलोनी साथ लग रही है?
हमारे यहाँ
बॉर्डर पे, बॉर्डर पे इस्लामाबाद पिंडी के बाद टूटपादे के बाद लेफ्ट साइड पे टॉप सिटी है, कैपिटल है, कौन सी है?
टॉप भी है, कैपिटल भी है, बहुत सारी है, बताएं।
टॉप तो एयरपोर्ट पे है ना?
तो आप तो एयरपोर्ट वाली साइड पे है ना।
हाँ।
मैंने पूरा नक्शा भेजा था आपको। मैं मैं
वो मुझे मिला हुआ है, वो मिला हुआ है नक्शा।
हाँ, मैं, मैं
तो मतलब अपने बंदे और बंदे और सामान वहाँ रेडी रखे हैं आप।
ठीक है सर, कोई इशू नहीं है।
बस राब्ते में है इंशाल्लाह।
जी, तो कुछ इस किस्म की ऑडियोज भी सामने आ रही हैं जिसमें कि कहा जा रहा है कि जी असला लेके चलें और ऐसे चलें, जबकि ImranKhan ने बहुत बार ये कहा है कि जी एक पीसफुल किस्म का मार्च होगा। लेकिन फैसल वावडा साहब का भी ये कहना था कि जी वो इसमें लाशें देख रहे हैं, जनाजे देख रहे हैं और इस किस्म की बातें वो करके गए थे और साफ जाहिर था कि वो इसीलिए बात कर रहे हैं ताकि इस लॉन्ग मार्च को रोका जाए। अब देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन खैर हमारी दुआ यही है कि सब खैरियत रहे और किसी को किसी किस्म का नुकसान ना हो, जानी ना ही माली। साथ ही हम आपको एक वीडियो और दिखाते हैं, ये भी ImranKhan की एक सपोर्टर हैं और बड़े जोश में, और ये क्या कह रही है मुझे तो समझ नहीं, अगर आप में से किसी को आए तो मुझे जरूर बताइएगा।
ये क्या कर दिया ये पीटीआई वालों ने, क्या पा दिया, अन्नी पा दी लिबर्टी चौक में, ये क्या पा दिया, अन्नी पा।
ये क्या बोल रही थी मुझे तो नहीं पता। अगर किसी को पंजाबी आती हो तो प्लीज मुझे भी बता दें, आखिर ये बोल क्या रही थी, मुझे तो कुछ गलत सलत ही लग रहा था। खैर हम आगे बढ़ते हैं और एक वीडियो और देखते हैं। जी, इस्लामाबाद में भी गवर्नमेंट ने पूरी तैयारी कर रखी है और सुना इस किस्म के डंडे जो हैं वो तैयार किए गए हैं। खैर कहाँ तक सही है ये तो हम नहीं जानते, लेकिन कई लोगों का जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं उनका कुछ हाल ऐसा भी हो गया है डीजीआईएसआई की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। मगर साथ साथ जी आ, हम अगर क्रिकेट की बात भी थोड़ी सी कर ही लें तो जी क्रिकेट में कहा यह जा रहा है कि जो हमारे क्रिकेट को आजकल देख रहे हैं चेयरमैन हैं रमीज़ राजा साहब, उनका कहना है कि उन्होंने बाबर से कह दिया है कि वर्ल्ड कप लेकर आने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। यानी कि जो कैप्टन है उनको कह दिया क्रिकेट कैप्टन को Pakistan के कि जी आपको वर्ल्ड कप लाने के अलावा जो है कोई और ऑप्शन नहीं है। लेकिन मेरा ख्याल है जिस तरह की Pakistan की परफॉर्मेंस है तो अब वो ऑस्ट्रेलिया से सिर्फ ऑस्ट्रेलियन तोते ला सकते हैं और बड़े खूबसूरत होते हैं वैसे ऑस्ट्रेलियन तोते, एक ज़माने में मैंने भी रखे हुए थे घर में। तो मेरा ख्याल है कि रमीज़ राजा साहब आप अपनी टीम से कहिए कि टीम के जितने भी मेंबर्स इस वक्त गए हैं वर्ल्ड कप खेलने के लिए वो आते हुए ऑस्ट्रेलियन तोते ले आए, इसलिए कि वर्ल्ड कप लाने की तो आप जानते ही हैं कि इस वक्त पोजीशन नहीं है। तो अब आगे क्या बोलूं, मेरा मुंह ना ही खुलवाएं आप तो बेहतर होगा। खैर साथ साथ हम आपको ये भी बता दें कि जी यहाँ पर ये भी हुआ है कि जी ए आर वाई के एक और सीनियर एंकर पर्सन जो हैं और चौधरी गुलाम हुसैन, उनको जनाब उठा के ले गई एजेंसी। और अब ImranKhan साहब कहीं ये ना कह दें कि इनको भी नंगा करके मारा है, इसलिए कि ImranKhan साहब का कहना है जो कोई उनकी पार्टी का सपोर्टर को कभी भी एजेंसीज उठा के ले जाती हैं वो यही बयान देते हैं और यही स्टेटमेंट देते हैं कि जी इनके कपड़े उतार के मारा गया। अब ये बात मुझे बहुत अजीब लगती है कि आखिर हमारी एजेंसी के ऐसे कौन से शौक हो गए कि वो सबको कपड़े उतार उतार के क्यों मार रहे हैं। खैर उसके बगैर भी मारा जा सकता है, लेकिन आ, मतलब थोड़ा ख्याल करना चाहिए, बुजुर्ग आदमी है और सुना है 78 इनकी एज है, तो आई होप कि हमारी एजेंसीज जो हैं वो थोड़ा सा, ये इस्लामिक कंट्री है तो थोड़ा सा तो मतलब लिहाज करेंगे, थोड़ा सा ख्याल रखेंगे और इस किस्म की बातें नहीं होंगी। साथ साथ जी कई तरह के जो है वो स्टेटमेंट आ रहे हैं लोगों के इसी लॉन्ग मार्च को लेकर, लेकिन हम देखते हैं कि शेख रशीद साहब क्या कह रहे हैं।
आदमी भी शेख रशीद के वजीर दाखिला के दौरान आर्मी के बारे में नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करेगा, बहत्तर घंटे में उसके खिलाफ पर्चा दूंगा।
तो अ, शेख साहब सबसे पहले तो आप बहत्तर घंटे से भी पहले जो है वो आप दे दीजिए, एक पर्चा काट दीजिए ImranKhan के खिलाफ, अ, जो आपके पार्टी लीडर, आपकी पार्टी के तो नहीं, खैर आपने तो आपकी तो पार्टी अलग है, टांगा पार्टी आपकी अलग है, लेकिन आप बहरहाल सपोर्ट करते हैं खान साहब को, तो अ, उनके लिए ताकि ये प्रॉब्लम ना रहे। और आप जैसा कि कहते हैं कि जी सेवेंटी टू आवर्स में जो है पर्चा कटेगा, तो खान साहब के लिए अभी तक कोई पर्चा पुर्चा कटा नहीं है। खैर यहाँ से हम चलते हैं और आप लोगों से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हम आपको अपडेट देते रहेंगे कि ImranKhan का लॉन्ग मार्च, अब लॉन्ग मार्च क्या होता है, बहुत से हमारे इंडियन दोस्त पूछते हैं जी लॉन्ग मार्च क्या होता है। हमारे यहाँ जी लॉन्ग मार्च का मतलब ये होता है कि अगर कोई बड़ी दूर से पैदल आ रहा हो ना, या खैर खान साहब तो पैदल नहीं आ रहे, खान साहब तो एज यूजुअल कंटेनर के अंदर है, लेकिन ये जरूर है कि खान साहब को पहुंचने में अभी काफी दिन है और कहा यह जा रहा है कि जी नवंबर की फोर्थ तक जो है इस्लामाबाद पहुंचेंगे ImranKhan साहब, लेकिन इस्लामाबाद पूरा सील कर दिया गया है, जगह जगह कंटेनर्स लगा दिए गए हैं और सड़कें बंद कर दी गई हैं। लोगों को आने जाने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि जाहिर है जहां भी जाएं वहां कंटेनर होता है और एक, अ, दो चार पुलिस वाले खड़े होते हैं, वो कहते हैं जी यहाँ के बजाय वहां से जाइए, वहां के बजाय वहां से जाइए। कोई मेरे जैसा ड्राइव कर रहा हो जिसको सिर्फ नाक की सीध में ही चलना आता हो तो फिर बड़ी मुश्किल हो जाती है कि अब मैं किधर जाऊं, तो इसलिए मैं बाहर निकल ही नहीं रही। लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि, अ, जो लोग, अ, बाहर निकल रहे हैं उनको यही कहना है कि जी बहुत प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि हर जगह कंटेनर खड़े कर दिए हैं। भाई आने दीजिए, लेकिन आने दीजिए, प्रोटेस्ट करने दीजिए, इतने कंटेनर्स की क्या जरूरत है। लेकिन साथ साथ ImranKhan साहब भी ये समझ लें कि खान साहब ये 2014 नहीं है जब आप आके बैठ गए थे और 126 डेज का आपने यहाँ पे धरना दिया था। साथ साथ आप ये कहते जा रहे हैं कि नहीं हम तो बड़ा पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे, हम सिर्फ इस्लामाबाद तक पहुंचेंगे, अदालतों ने जहाँ की परमिशन दी है उस जगह जाएंगे और वहां बैठेंगे थोड़ी देर और फिर वापस अपने अपने घरों को चले जाएंगे। तो ये बात तो आप इस्लामाबाद आए बगैर भी कर सकते हैं और ये ज़्यादा बेहतर होगा ताकि रोड्स भी ब्लॉक ना हो। और जो पैसा आप अपने इस लॉन्ग मार्च में लगा रहे हैं, जो पैसा आप लोग अपने इस पॉलिटिकल रैलीज में लगा रहे हैं और गवर्नमेंट जो पैसा इन कंटेनर्स को लगाने में और सिक्योरिटी के ऊपर लगा रही है, वही पैसा ले जाकर आप लोग बलूचिस्तान में जिन जो लोग परेशान बैठे हैं फ्लड की वजह से, सिंध में है, उन लोगों को दे दें तो शायद बेहतर होगा। लेकिन खैर हमारी आवाज़ कौन सुनता है, तो, अ, लेकिन हम बात तो करते रहेंगे और शायद कोई सुन भी ले। Thank you.